हेलो फ्रेंड्स आई पर्चेश दिस चार्जर वायरलेस चार्जर यह मैंने च्छे महीने पहले खरीदा था और यह हमारा M-Brain का चार्जर है इसके अंदर हमें यह डिस्प्ले मिलती है जिसमें टाइम दिखता है और दो अलार्म भी सेट कर सकते हैं इसमें और A-M-P-M का फंक्षन भी है साथ में और इसको यहां से पीछे जैसे इसके बटन्स है तो यहां से लाइट भी उन कर सकते हैं इसे दो मोड है लाइट केस में एक से कम इंटेंसिटी और दूसरे से इंटेंसिटी बढ़ जाती है लाइट की और यह तीन जो बटन है लग लग एक शेटिंग का और एक यह जो आप शेटिंग्स करते हैं जासी भी टाइम चेंज करना होता है तो अभी आप देख पा रहे क्योंकि मैंने इसको खोल दिया था एक बर तो खोलने की वज़े से यह इसका जो टाइम है वो इसकी जो डिस्प्ले है वो खराब हो गई थी इसमें यहां पे आपका टाइप सी केबल लगता है और यह ऐसे चलता है और यहां पे हमारी जो ब्लू लाइट है वो यानि अभी य है तो यह हमारे पास एपल का फोन है यह हमारा देख ऐसे देखिए यहां पर यह टाइम भी शो करेगाँ यह अजर्द काफु अच्छी तरह करता है और कई बर मैं इसकी लाइट को जैसे रूम में अंदहरा होता हूं तो मैं इस लाइट को कई बर इसे जलाकर दोह भी जात फास्ट वायरलेस चार्जिंग हो रही है तो यह अभी हमारा 76% चार्ज है और अभी जैसे यह 42 मिनट्स दिखा रहा है तो यह चार्जिंग भी काफी स्पीड इसकी जो है वो अच्छी है तो अभी मैं आपको चार्जिंग सेटिंग्स चेंज करके दिखा देता हूं जैसे कि अब देख पारे होंगे यहां पर तो अगर इसको मैं डिसेबल कर देता हूं तो फिर यह टाइम जो है हमारा इंकरीज हो जाता है लाइक अभी 42 अभी 42 मिनट्स था जो वो बढ़के हमारा 1 आवर और 1 मिनट्स हो गया है तो यह मतलब हम बोल सकते हैंगी जो इसकी फास्ट वायरलाइस चार्जिंग है वो भी काफी अच्छी तरह से वर्क करिए यह दुबारा देख सकते हैं आप यहां पर 42 मिनट्स हो कर रहा है उन्टिल फूल सो दिस इस इट काफी ठीक चार्जर है यह मैंने लगबग 1200 के असपास परचेस किया था और अभी तक काफी सही चल र अब और नाइट चार्जिंग के लिए रख देता हूं मैं फोन को कई बार जैसे फोन अगर मेरा 5 या 10 परसेंट है तो मैं इसको ओवरनाइट चार्जिंग के लिए रख देता हूं तो यह लगा लेजी सूबह तक यह फूल हो जाता है और हिटिंग भी नहीं होती है अगर म यह मेरा एक ओनेस्ट रिव्यू दा इसके लिए थैंक यू वरी मच्छ